न्यूजीलैंड ने एक नया इतिहास रचते हुए उन देशों में अपनी मौजूदगी दर्ज कराई है जो अपनी संसद में महिला सांसदों के 50 फीसद प्रतिनिधित्व करने का दावा करते हैं। न्यूजीलैंड में पहली बार महिला सांसदों की तादाद पुरुष सांसदों से ज्यादा हो गई है। लिबरल लेबर पार्टी की नेता सोराया पेके सैमन ने संसद में पूर्व स्पीकर ट्रेवर मलार्ड की जगह ली है, जिसके बाद न्यूजीलैंड की संसद में महिलाओं की संख्या 60 हो गई है और पुरुष सांसद उनसठ रह गए। इंटर पार्लियामेंट्री यूनियन के मुताबिक ये एक अतुलनीय उपलब्धि न्यूजीलैंड को दुनिया के उन आधा दर्जन देशों की लिस्ट में शामिल करती है जो इस साल अपनी संसदों में महिलाओं के कम से कम 50 फीसदी प्रतिनिधित्व हासिल करने का दावा करते हैं। गौरतलब है कि न्यूजीलैंड पहला ऐसा वाहिद मुल्क है जिसने सबसे पहले अठारह सौ तिरानवे में महिलाओं को मतदान का अधिकार दिया था और मौजूदा प्रधानमंत्री जैसिंडा अर्डन देश की तीसरी महिला प्रधानमंत्री है। ये तो बात हुई न्यूजीलैंड की, लेकिन इस लिस्ट में शामिल बाकी पांच देशों की क्या हालत है ये भी जान लेते हैं। इंटर पार्लियामेंट्री यूनियन डाटा की रिपोर्ट के मुताबिक रवांडा की संसद में महिलाओं की भागीदारी तकरीबन इकसठ दशमलव तीन फीसद है। रवांडा का इस सूची में पहले पायदान पर आना इसलिए भी काबिल तारीफ है क्योंकि उन्नीस सौ चौरानवे में यहां हुए नरसंहार में सबसे ज्यादा शिकार महिलाएं और बच्चे ही हुए थे। इस नरसंहार में देश की तकरीबन बीस फीसदी आबादी खत्म हो गई थी। महिलाओं को संसद में शानदार प्रतिनिधित्व देने के मामले में क्यूबा दूसरे नंबर पर है। यहां पर तिरपन दशमलव चार फीसद महिलाएं निम्न सदन में हैं और तीसरे नंबर पर पचास दशमलव छह संख्या बल के साथ बना हुआ है निकारागुआ। चौथे नंबर पर मैक्सिको है, जहां संसद में महिलाओं की तादाद पचास फीसद है और पांचवें नंबर पर यूएई भी पचास फीसदी नंबर के साथ लिस्ट में शामिल है। ये खबर आप देख रहे हैं Zee Salaam के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर शबनम हसन के साथ। ऐसी खबरों के लिए आप बने रहिए जी मीडिया के साथ।